Hello student, welcome to seventh class maths online classes. आज हम एक्सरसाइज 1.3 करते हैं on the basis of introduction. ठीक है, इंट्रोडक्शन में मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है हिंदी में। तो हम क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। What will be the sign of the product, मतलब प्रोडक्ट का साइन क्या आएगा इफ 11 क्या हमारा negative integer and six positive integers are multiply together, मतलब दोनों को आपस में हम मल्टीप्लाई करते हैं तो साइन क्या आएगा। मेन क्या है साइन, हमें साइन देखना है क्या आएगा, साइन पे हमारा फोकस है। तो 11 क्या कहा इसने, नेगेटिव इंटीजर, ठीक है, मतलब माइनस इलेवन, ठीक है, और सिक्स क्या पॉजिटिव इंटीजर प्लस सिक्स, प्लस तो लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सिक्स। तो आगे क्या कहा है, आर मल्टीप्लाई टुगेदर, एक दूसरे को आपस में मल्टीप्लाई करना है, तो माइनस इलेवन मल्टीप्लाई सिक्स। तो पहले हम साइन को साइड में रख के इलेवन को सिक्स को मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स। अब साइन देखते हैं क्या आएगा। अब हमें देखना है एक इंटीजर हमारा माइनस का है और एक इंटीजर हमारा प्लस का है। माइनस और प्लस को हम मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है माइनस। अपोजिट साइन को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस आएगा, अगर सेम साइन को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस आएगा। जैसे minus multiply minus multiply minus equal to plus, plus multiply plus equal to plus, और यहाँ पे क्या हमारा अपोजिट साइन, ठीक है, minus multiply plus equal to क्या आएगा हमारा माइनस। मेन रखना है हमें अपोजिट साइन होंगे और उन दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा हमारा माइनस, ठीक है। तो ये minus eleven multiply six, minus वाला और ये प्लस वाला, दोनों इंटीजर को मल्टीप्लाई क्या आ गया माइनस सिक्सटी सिक्स, ठीक है। पहले हम सिक्सटी सिक्स लिखेंगे, फिर हम ये देख के फिर हम लगा देंगे माइनस, तो साइन क्या है हमारा नेगेटिव, ठीक है। अब हम क्वेश्चन नंबर टू का, ये तो हमारा ए पार्ट था, अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर टू का B part. Minus two is multiplied with itself, itself मतलब खुद से, माइनस टू को हम खुद से मल्टीप्लाई करेंगे कितने टाइम, थ्री हंड्रेड टाइम्स, ठीक है। Minus two multiply minus two multiply minus two multiply minus two, और कहां तक करेंगे ऐसे ऐसे हम थ्री हंड्रेड टाइम करेंगे, ठीक है। तो number of negative factors is three hundred, तो थ्री हंड्रेड क्या है हमारा इवन नंबर आया, ठीक है नहीं। नंबर ऑफ नेगेटिव फैक्टर क्या है हमारे थ्री हंड्रेड, तो थ्री हंड्रेड क्या हमारा इवन नंबर। हमें यहाँ पे इवन और ओड पे ध्यान देना, ठीक है। इवन नंबर आया तो हम क्या साइन लगाएँगे, पॉजिटिव, ठीक है। बस ये याद करना है, अगर इवन नंबर आ गया, ठीक है नी, number of negative factor, number of negative factor अगर यहाँ पे इवन आ गया तो हम साइन लगाएँगे पॉजिटिव, ठीक है, ये हमारा आंसर हो गया। अगर नंबर ऑफ नेगेटिव फैक्टर अगर यहाँ पे थ्री हंड्रेड टाइम की बजाय हम थ्री हंड्रेड वन टाइम करते तो हो जाता ओड नंबर, तो आता हमारा नेगेटिव, ठीक है। अगर इवन है तो पॉजिटिव, अगर ओड है तो नेगेटिव, ठीक है। ये मैंने इंट्रोडक्शन में अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है। अब हम क्वेश्चन नंबर थर्ड करते हैं, ठीक है। Find the product of the following, सभी का आपस में प्रोडक्ट करना। प्रोडक्ट क्या होता है? प्रोडक्ट मल्टीप्लाई होता है, गुना होता है प्रोडक्ट, ठीक है नहीं। आपस में टू इंटीजर को मल्टीप्लाई करेंगे टुगेदर, एक दूसरे के साथ। और मेन फोकस किस पे रखना है हमको? साइन पे। मेन फोकस किस पे रखना है? साइन पे। साइन क्या आएगा? मल्टीप्लाई तो कर दोगे आप, आपको टेबल भी आती है, ठीक है नहीं, टेबल भी आती है और वैसे मल्टीप्लाई आता अपना मल्टीप्लाई करके कर दोगे। तो मेन है हमारा साइन, ठीक है, साइन देखना हमें। अब ये देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड का पार्ट ए देखते हैं हम। Three multiply minus eight, first term मतलब जो ये हमारा साइन है, साइन को साइड करके सिंपली मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। थ्री मल्टीप्लाई एट तो ये आ गया हमारा ट्वेंटी फोर, और मेन फोकस हमारा साइन पे। अब साइन पुट करते हैं, then put sign. तो पहले हम ये देखते हैं, ठीक है, प्लस मल्टीप्लाई माइनस क्या आएगा? माइनस। अगर हम, अगर हम अपोजिट साइन को मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा हमारा माइनस। और यहाँ पे अब ये टू इंटीजर हमारे और इनको हमने बस मल्टीप्लाई का साइन है दोनों के बीच में, ठीक है, और मल्टीप्लाई है। और अब हमें इनके साइन, साइन को देख लो। अब यहाँ पे पॉजिटिव है, यहाँ पे नेगेटिव, ये, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है और बीच में मल्टीप्लाई है, तो क्या आएगा आंसर हमारा? नेगेटिव में आएगा। So three multiply minus eight equal to minus twenty four. Okay, अब हम क्वेश्चन नंबर थर्ड का बी पार्ट करते हैं। Minus fifteen multiply minus four, ठीक है, फर्स्ट हम साइन को ही हटा देते हैं, बस सिंपली मल्टीप्लाई करते हैं। फिफ्टीन मल्टीप्लाई फोर कितना आ गया? सिक्सटी। अब साइन देखना हमें, ठीक है ना, मेन फोकस हमारा साइन पे है, देन पुट साइन। अब ये देखो ये भी इंटीजर हमारा माइनस का, ये भी माइनस का है, तो माइनस मल्टीप्लाई माइनस तो क्या आएगा? प्लस, पॉजिटिव, ठीक है नहीं। अगर टू इंटीजर के साथ हमारा साइन माइनस माइनस का है तो आएगा प्लस। अगर सेम साइन को हम मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस, अगर यहाँ पे प्लस से मल्टीप्लाई प्लस होता तो भी प्लस आता, अगर माइनस मल्टीप्लाई माइनस है, बीच में ये देखना मैं ये क्या है, मल्टीप्लाई, ठीक है।
सेम साइन को मल्टीप्लाई करेंगे तो आंख बंद करके हम सीधा बस प्लस का लगा देंगे अगर सेम साइन को मल्टीप्लाई करते हैं तो, ठीक है। So minus fifteen multiply minus four equal to sixty, ठीक है ना, माइनस माइनस प्लस, ये प्लस सिक्सटी लिखो या फिर सिक्सटी लिखो, एक बात है। ओके, आया समझ में। अब हम क्वेश्चन नंबर थर्ड का सी पार्ट करते हैं। माइनस इलेवन मल्टीप्लाई जीरो, अब मैं जीरो को आप याद कर लो, जीरो को किसी भी नंबर के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो उस नंबर को जीरो बना देगी, ठीक है ना। किसी भी टर्म के साथ अगर जीरो को मल्टीप्लाई, क्या करना हमें मल्टीप्लाई पे ध्यान देना है, अगर जीरो को मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर हमारा जीरो ही आएगा, भले ही वो नंबर, वो इंटीजर हमारा नेगेटिव हो, पॉजिटिव हो, कुछ भी हो, ठीक है, तो जीरो है तो जीरो ही आएगा। तो माइनस इलेवन मल्टीप्लाई जीरो आ गया हमारा जीरो। तो कौन सी property, zero factor property. A multiply zero आया हमारा zero, zero multiply A equal to zero, ठीक है नहीं। जीरो को किसी नंबर से करो या फिर किसी नंबर को जीरो से मल्टीप्लाई करो तो आएगा हमारा जीरो। ओके, अब हम क्वेश्चन नंबर थर्ड का डी पार्ट करते हैं, ठीक है। माइनस नाइनटीन मल्टीप्लाई फोर, ऊपर वाले क्वेश्चन की तरह फर्स्ट हम नाइनटीन और फोर को मल्टीप्लाई करेंगे। पहले आगे हमारा नाइनटीन फोर जा सेवेंटी सिक्स। देखा टेबल क्यों याद करते हैं, टेबल इसलिए याद करते हैं हम ताकि हमारी जो इक्वेशन को या फिर किसी भी क्वेश्चन को सोल्व करते हैं तो वो इजी हो जाए, ठीक है नहीं। और वैसे हम फोर को नाइन से करेंगे फिर वन से करेंगे तब आया, तो एकदम सीधा भी कर सकते हैं हम नाइनटीन फोर जा सेवेंटी सिक्स, then put sign, ठीक है। अब सेवेंटी सिक्स अब साइन क्या पुट करेंगे, एक हमारा नेगेटिव का एक हमारा पॉजिटिव का, minus multiply plus equal to minus, ठीक है। अगर अपोजिट साइन को हम आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर हमारा नेगेटिव आएगा। ओके, ये मैंने ऊपर भी बताया है। Minus multiply plus equal to minus. अब ये देखो, एक हमारा माइनस का इंटीजर, एक हमारा प्लस का इंटीजर, और दोनों को क्या किया, बीच में साइन देखना है, दोनों को हमने मल्टीप्लाई किया है, ठीक है नहीं। अब वैसे मल्टीप्लाई करके और उसके बाद साइन को पुट कर दो, अगर अपोजिट है तो आंख बंद करके हम माइनस का लगा देंगे, तो minus nineteen multiply four equal to minus seventy six. Okay, अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.